हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। और देखिए, पैसा आने को लेकर के आप सभी स्टूडेंट्स के लिए गुड न्यूज़ है। और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स पूछ भी रहे थे कि सर मेरा तो स्टेटस, मेरा फॉर्म तो वेरीफाइड हो गया है, मेरा पैसा कब तक आएगा। तो फाइनली आप सभी स्टूडेंट्स के लिए गुड न्यूज़ है। यहाँ पे इंटरफेस पे आपको दिख भी रहा होगा, अभी मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। इससे पहले कुछ स्टूडेंट्स के डाउट्स वगैरह है स्टेटस को लेकर के, तो आपने प्रीवियस वीडियो को देखा होगा, मैंने आपको लाइव तरीके से बताया था कि आज के डेट में, आज वेरिफिकेशन की लास्ट डेट है, यानी कि जो आपका स्टेटस अपडेट होने वाला है या फिर कहिए कि वेरीफाइड होने लायक होगा तो वेरीफाइड होगा, रिजेक्ट होने लायक होगा तो रिजेक्ट होगा। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का आज के डेट में कल कि जो स्टेटस है यानी कि फॉर्म है वो वेरीफाइड हुआ है। और कुछ बच्चों में जो समस्या वगैरह आ रही है, अटेंडेंस की समस्या है, या फिर कहिए कि बिना काउंसलिंग के एडमिशन ले लिया है, या फिर कई सारी समस्याएं हैं जिसके कारण उनका फॉर्म वगैरह क्या कर दिया जा रहा है, विभाग के द्वारा रिजेक्ट कर दिया जा रहा है। अब जाहिर सी बात है कि जब आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा तो इस केस में आपके पास कोई ऑप्शन नहीं बचेगा और इस बार आपको स्कॉलरशिप का लाभ नहीं मिलेगा। अब बात कर लेते हैं कि पैसे के बारे में कि पैसा आपका कब तक आएगा। तो जैसे कि आपको भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से जानकारी मिली होगी, जैसे कि मैंने भी आपको इन्फॉर्म किया था कि 15 मार्च से कहिए कि प्री मैट्रिक के बच्चों का पैसा आएगा। लेकिन जो पुरानी ऑफिशियल नोटिस है, और हर बार क्या होता है जब भी विभाग के द्वारा पैसा भेजा जाता है तो पैसा भेजे जाने से पहले कुछ चेकिंग का भी प्रोसेस होता है कि कैसे बच्चों का पैसा भेजा जाए, किस तरीके से भेजा जाए। तो जैसे कि यहाँ पे आपको इंटरफेस पे दिख रहा होगा बारह सौ बारह रुपये क्रेडिट हुआ है A P B C R. यहाँ देखिए आधार पेमेंट ब्रिज सिस्टम के द्वारा कहिए कि सेंट्रल शेयर भी हो सकता है आपका, स्टेट शेयर भी हो सकता है। आपको मालूम है कि दो शेयर होता है, साठ परसेंट चालीस परसेंट स्टेट सेंट्रल शेयर और स्टेट शेयर करके, तो कोई भी आपका शेयर हो सकता है, किसी भी शेयर का पैसा हो सकता है। अब यहाँ पे देखिए आपका जो पैसा भेजा जाता है या फिर एन ए सी एच के द्वारा भेजा जा सकता है, या फिर A P B S direct A P B S के द्वारा भेजा जा सकता है, आधार पेमेंट ब्रिज सिस्टम के द्वारा, या फिर पी एफ एम एस यानी कि पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम के द्वारा भेजा जा सकता है। यानी कि जो आपका मैसेज आएगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे वो इस प्रकार से आ सकता है, एन ए सी एच के द्वारा भी आ सकता है, ए पी बी एस के द्वारा भी आ सकता है, A P B C R के द्वारा भी इस तरीके से आ सकता है, पी एफ एम एस के द्वारा भी आ सकता है, या फिर डायरेक्टली आ सकता है पोस्ट मैट्रिक। अगर जो भी आपका स्कीम होगा पोस्ट मैट्रिक या फिर post matric other than inter, तो वो या फिर प्री मैट्रिक होगा तो लिखा आ जाएगा पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम। क्या लिखा आएगा? पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम। इस तरीके से मेंशन होकर आता है आपके मैसेज में। तो सात तारीख की डेट की बात करें तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा बारह सौ बारह रुपये क्रेडिट हुआ है A P B C R यानी कि आधार पेमेंट ब्रिज सिस्टम के द्वारा ही इनका एक शेयर आया है यहाँ पे। और सात तारीख की डेट में बहुत सारे बच्चों का यहाँ पे व्हाट्सएप पे मैसेज भी आया था, कमेंट भी आया था सर मेरा पैसा वगैरह आ गया है। यहाँ पे भी आपको इंटरफेस पे दिख रहा होगा A P B C B C S S B के द्वारा इनका पैसा और ए पी बी यहाँ पे दिख रहा होगा आधार पेमेंट ब्रिज सिस्टम के द्वारा डायरेक्टली पैसा आया। अब जाहिर सी बात है कि अब सपोज कीजिए आप भी अगर आपका डायरेक्टली इस तरीके से पैसा आता है या फिर आप जैसे मान लीजिए कि इनका अगर ट्रांजेक्शन वगैरह करते हैं बच्चे वगैरह पैसा आता है तो इस तरीके से आपका कुछ दिखाएगा कि हाँ आपका ट्रांजेक्शन हुआ है या फिर यूपीआई से आपने रेफर किया है, ट्रांसफर किया है। लेकिन इस तरीके से अगर आपका मैसेज आएगा एपीबी यानी कि आधार पेमेंट ब्रिज के द्वारा, ब्रिज सिस्टम के द्वारा, यानी कि जो मालूम है आपने स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप किया है तो आधार ऑथेंटिकेशन हुआ है, तो डायरेक्टली आपका जो पैसा भेजा जाएगा आधार कार्ड से जो बैंक अकाउंट लिंक रहेगा, एनपीसीआई से मैप्ड रहेगा। कोई जरूरत नहीं है कि ये आपने जो फॉर्म में जो अपने बैंक अकाउंट को फिलअप किया है उसी में पैसा। अगर आपके पास दो बैंक अकाउंट है, तीन बैंक अकाउंट है, तो जो भी आपका कहिए कि एनपीसीआई से मैप्ड होगा, लिंक होगा आधार कार्ड से एनपीसीआई से मैप्ड होगा, डायरेक्टली आपका एपीबीएस के माध्यम से उसी में पैसा चलाएगा। तो ये आपके कहिए कि चेकिंग का प्रोसेस था। चेकिंग का प्रोसेस हर बार होता है। पिछली बार भी बहुत सारे बच्चों का जो स्कॉलरशिप के आने की डेट थी, पैसा आने की डेट थी, उससे पहले बहुत सारे बच्चों का पैसा वगैरह भेजा गया था। तो ये चेकिंग का प्रोसेस था जो लगातार बच्चों का जो पैसा आना स्टार्ट होगा तो वो आपका होगा पंद्रह तारीख से कहिए कि प्री मैट्रिक के बच्चों का पैसा आना स्टार्ट हो जाएगा और बाईस तारीख से पोस्ट मैट्रिक के बच्चों का पैसा आना स्टार्ट हो जाएगा। एक और चीज़ यहाँ पे समस्या क्रिएट होती है कि मान लीजिए कि इकतीस मार्च की बात करें तो वित्तीय वर्ष समाप्त हो जाता है, तो क्या इकतीस मार्च के बाद से पैसा नहीं आएगा किसी का? तो ऐसी बात नहीं है। पिछली बार की बात करें तो मई में और जून में जाकर के पैसा आया था, बहुत सारे बच्चों का पैसा वगैरह मई में जून में आया था। नए तरीके से फिर से कह लीजिए कि बजट बनता है, बजट फंड वगैरह तैयार किया जाता है, फिर से मैनेज किया जाता है और फिर से जाकर के अप्रैल में, मई में, जून तक आपका पैसा वगैरह आता रहता है, जुलाई तक आपका पैसा वगैरह आता रहता है। तो ये नहीं कि अगर आपका मार्च में नहीं आया तो आपका पैसा नहीं आएगा, ऐसी बात नहीं है, आपका पैसा आते रहेगा। वहाँ पे फंड मैनेज किया जाता है, बजट फिर से तैयार किया जाता है, नया बजट, और उस हिसाब से कहिए कि आपका फिर से पैसा भेजा जाता है। तो अभी आपको थोड़ा सा धैर्य बनाए रखना है। जिनका यहाँ पे कहिए कि कुछ थोड़ा बहुत शेयर आ गया है उनको भी घबराने की जरूरत नहीं है, उनका सेकेंड इंस्टॉलमेंट भी पंद्रह तारीख के आसपास उनका भी चला आएगा। और फिर से जो बच्चे पोस्ट मैट्रिक और post matric other than inter के हैं उनका पैसा बाईस मार्च से आना स्टार्ट हो जाएगा और लगभग लगभग पच्चीस के आसपास तक सभी बच्चों का पच्चीस या फिर अट्ठाईस मार्च या फिर तीस मार्च के आसपास तक सभी बच्चों का पैसा उनके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। आप इस स्थिति को पीएफएमएस पे जाकर के जो आपका पीएफएमएस के ऑफिशियल वेबसाइट है वहां से चेक भी कर सकते हैं। आपका दिखाएगा कि हाँ आपका इस शेयर का पैसा इतना पेंडिंग है या फिर ये आपका क्रेडिट स्टेटस अमाउंट दिखा देगा कि इतना आपका क्रेडिट हो गया है। वो सारी चीज़ें आप पीएफएमएस के माध्यम से चेक भी कर सकते हैं। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दूंगा। हालांकि मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया ऑलरेडी कि पीएफएमएस से पैसा वगैरह कैसे चेक करते हैं, फिर भी मैं आपको एक और वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। तो अभी आपको थोड़ा सा धैर्य बनाए रखना है और जिनके भी स्टेटस में अभी भी गड़बड़ी दिखा रही है, देखिए अगर आज रात तक उनका स्टेटस वगैरह अपडेट हो जाएगा। आज रात अगर we are sorry की भी समस्या आ रही है, अगर जिनका ओपन नहीं हो रहा है उनका कल तक ओपन हो जाएगा। अगर नहीं भी ओपन हो रहा है या फिर आपका स्टेटस अपडेट नहीं हो रहा है तो आगे क्या प्रोसीजर होता है या फिर कहिए कि विभाग के द्वारा क्या सूचना आती है, मैं वो आपको तत्काल प्रभाव से इन्फॉर्म कर दूंगा। अभी आपको ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। और निश्चित तौर पर जब ज़्यादा बच्चे बचे रह जाएंगे, उनका जो स्टेटस है नहीं अपडेट हो पाएगा आज की डेट में, तो विभाग के द्वारा फिर से वो डेट एक्सटेंड किया जाएगा। जो बारह मार्च आपके वेरिफिकेशन के डेट स्टेटस की, उसको फिर से एक्सटेंड किया जाएगा, ठीक है, निश्चित तौर पर किया ही जाएगा। तो I hope कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। और भी कोई जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, इजाज़त दीजिए, धन्यवाद, thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।